नमस्कार, मैं एक शिक्षिका हूँ और विगत कई वर्षों से बच्चों के बीच में मेरा रहना हुआ है। उनके साथ पढ़ना, पढ़ाना, खेलना और बहुत सारी क्रियाकलाप मैंने बच्चों के साथ किए हैं। उनको बहुत पास से समझा है और उनके विकास को लेकर कई बार कई प्रयत्न किए हैं, पेरेंट्स के साथ मिलकर और अपने सहयोगी टीचर्स के साथ मिलकर बच्चों के लिए कुछ विशेष करने का प्रयत्न हमेशा से मेरा रहा है, क्योंकि ये बच्चे आज जो छोटे हैं, कल यही इस संसार के, हमारे देश के भविष्य हैं। और ये जो इनका बचपन है, ये वो स्वर्णिम काल है जहां वो संस्कारों को सीखेंगे, समझेंगे और अपने जीवन में उतारेंगे। इसी के आधार पर वो उसी तरह के व्यक्तित्व बनेंगे जिससे कि समाज का निर्माण होगा और देश का निर्माण होगा। आज इस कार्यक्रम में मेरे साथ उपस्थित हैं आचार्य नीरज शास्त्री जी। आपने हिंदी में एमए किया है और विद्या वाचस्पति हैं। आपको कई संस्थानों से पुरस्कार मिल चुके हैं। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के श्री कृष्ण कुमार फड़के बाल साहित्य समीक्षा सम्मान, इसके अतिरिक्त चार दर्जन से अधिक सेवी संस्थाओं से आपको पुरस्कृत किया जा चुका है। आप बहुत अति सम्मानित व्यक्ति हैं और आपका इस कार्यक्रम में मैं स्वागत करती हूँ। और मेरे साथ में हैं डॉक्टर दिनेश पाठक शशि। आप रामपुर नरेश बुलंदशहर से संबंधित हैं। रेलवे में विद्युत इंजीनियर्स विभाग से सेवानिवृत्त हुए। आपकी अब तक सैंतीस पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। कई संस्थानों से आपको पुरस्कार मिला है, पुरस्कृत किए जा चुके हैं। पर सबसे बड़ी बात आपके विषय में बताना चाहती हूँ कि आपके कार्यों के ऊपर भी शोध कार्य हो चुका है। मैं आपका इस कार्यक्रम में हृदय से स्वागत करती हूँ। और हमारे साथ में हमारे एक और सहयोगी हैं, उनका परिचय मैं आपसे अवश्य करवाना चाहूंगी। आप हैं श्री राजीव सक्सेना जी। आपने बहुत सारा विज्ञान के ऊपर साहित्य में कार्य किया है। Robot, alien, bio applicant, mind uploading machine, time machine आदि के ऊपर आपने लेखन का कार्य किया है। आपका जो विषय है वो बच्चों के अंदर साइंटिफिक एटीट्यूड को डेवलप करना है कि बच्चे किसी भी चीज को तथ्यों के आधार पर, वैज्ञानिक तथ्यों के आधार पर समझें और उसे एक्सेप्ट करें। आपका मैं तीनों लोगों का यहाँ पर बहुत बहुत स्वागत और आप सभी का अभिनंदन करती हूँ।
बच्चों का विकास और चुनौतियाँ, जब इस विषय पर हम आ, सोचने लगते हैं तो सबसे पहले हमारे सामने आ जाता है मोबाइल, जो हर घर में है और हर बच्चे के हाथ में है। राजीव सर, आप इस विषय पे मुझे क्या समझाना चाहेंगे?
देखिए मैडम, ये कहना चाहूँगा मैं कि आप बच्चों को मोबाइल, कंप्यूटर या जो साइंस या टेक्नोलॉजी है उसके इस्तेमाल से रोक नहीं सकते, बल्कि मेरा कहना तो इसके उल्टा ये है कि उनको ये टेक्नोलॉजी दी जानी चाहिए और उनका प्रॉपर यूज़, मतलब सही ढंग से कैसे इस्तेमाल किया जाए, ये समझाया जाना चाहिए।
जी। जी। जी।
ये इसलिए भी ज़रूरी है कि आने वाला समय भी विज्ञान और तकनीक का होगा, और ये तो है ही है। हमारे चारों तरफ बहुत ही इंटेलिजेंट या बड़ी बुद्धिमान मशीनें होंगी। अभी तो हमारे पास कंप्यूटर्स हैं, लेकिन बाद में क्वांटम कंप्यूटर्स आ जाएंगे, माइंड अपलोडिंग मशीन्स आ जाएंगी। तो ऐसे में ये बहुत ज़रूरी होगा कि बच्चे इस सारी तकनीक से तालमेल बैठा सकें, इसलिए उनको अभी से ही ये शिक्षा मोबाइल या कंप्यूटर जैसी डिवाइस जो हैं या जो मशीनें हैं या उपकरण हैं उनके माध्यम से दी जा सकती है, और उनमें एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित होगा, विज्ञान के प्रति रुचि होगी, तकनीक की उनको जानकारी होगी, तो वो इनको बहुत ही आसानी से हैंडल कर सकेंगे।
दिनेश पाठक सर, आप भी इस बात पर प्रकाश डालें कि राजीव सक्सेना सर का कहना है कि बच्चों को ये मशीन्स, ये इक्विपमेंट्स देना है जरूरी है, क्योंकि ये आज के समय की डिमांड है। लेकिन मुझे आपसे ये जानकारी चाहिए कि उन कहानियों का क्या जो दादा दादी के माध्यम से आके बच्चों में भावनात्मक विकास करती थी, वो ये ये तो तक जो तकनीकी है ये तो रूखी सूखी है, बच्चों को सिर्फ फैक्ट से जोड़ती है, तो भावनाओं को जोड़ने के विषय में हम कैसे बच्चों से जुड़ें?
दरअसल समय परिवर्तनशील है और समय के साथ बहुत कुछ बदल जाता है। जो हमारे संयुक्त परिवार हुआ करते थे वो परिपाटी पूर्णतः खत्म होती जा रही है और एकल परिवारों में की संख्या बढ़ती जा रही है दिन पे दिन। तो ऐसी स्थिति में पहले जो बच्चों को सुलाते वक्त भी और जगाते वक्त भी, जगाते वक्त प्रभाती सुनाया करते थे, दादा दादी नाना नानी, वो उनके पास नहीं है संयुक्त परिवार न होने की वजह से। ये त्रासदी है बच्चों के साथ।
तो जी, मैं इसी विषय में आपको जोड़ना चाहती हूँ नीरज जी, कि ये जो कहानियों के द्वारा बच्चा संस्कार भी लेता था और कहीं ना कहीं माता-पिता के साथ उसका एक भावनात्मक जुड़ाव हो जाता था। क्या आज के परिवेश में हम ये चुनौती पाते हैं कि बच्चे तकनीक से ज्यादा जुड़ रहे हैं और भावनाओं में कम?
आज हम पूरी तरह ये देख रहे हैं कि बच्चों का लगाव तकनीक से काफ़ी है और जहाँ तकनीक से उनका लगाव हुआ है, वहीं भावनात्मकता उनके अंदर कम देखने को मिल रही है। और इसके पीछे कहीं ना कहीं माता पिताओं की ही कमी है। वो अपनी उस ज़िम्मेदारी को नहीं निभा पाते जो उन्हें निभानी चाहिए। लेकिन मेरा मानना यह है कि हम मोबाइल कंप्यूटर के माध्यम से या टेलीविज़न के माध्यम से भी बच्चों को संस्कारित कर सकते हैं। होगा वही कि हमें वो चित्र कथाएँ जो पंचतंत्र पर आधारित है या विभिन्न साहित्यकारों के द्वारा लिखी गई कविताएँ और कहानियाँ जो बाल जीवन से संबंधित हैं, बाल मनोविज्ञान के अनुरूप है, उन्हें दिखाना होगा बच्चों को, समझाना होगा कि हम किस तरह से।
तो आपका कहना यह है कि हमें बच्चों को और गहराई में जाके समझाना होगा और उनको वो साहित्य टीवी और दूरदर्शन पर या आप कहो कि गूगल पर दिखाना होगा। पर मेरा राजीव सर है, मैं मैंने ये देखा है समाज में शिक्षिका के रूप में माता पिता आके कहते हैं कि बच्चे कहना नहीं मानते, समय से खाते नहीं, समय से उठते नहीं, इससे उनके विकास में बाधाएँ आती हैं। तो वो इस तरह से पेरेंट्स अपने बच्चों को किस तरह से आगे लेकर चलें कि वो एक ऐसे सभ्य समाज के रूप में बच्चों को उनके सुसंस्कारित बना सकें। तो आपकी तकनीक उनको किस रास्ते की ओर इशारा करेगी या दिशा देगी?
देखिए, मैं समझता हूँ कि तकनीक यहाँ पर भी उनकी मदद कर सकती है। जैसा अभी आपने ये सवाल उठाया है कि भाई किस तरह से उनको संस्कारित किया जाए तो मान लीजिए कहानी की बात है। अभी आदरणीय पाठक जी ने कहा कि अब दादा दादी या नाना नानी के पास बैठने का अवसर उनके पास नहीं है, लेकिन यहाँ हम तकनीक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तकनीक का इस्तेमाल इस तरह से कर सकते हैं कि उनके लिए एक स्टोरी मशीन बनाई जा सकती है, जिसमें विजुअल्स भी हों और कहानी कहने का तरीका भी हो, कहानी भी कही गई हो। उन कहानियों के ज़रिए, विजुअल्स के ज़रिए, दृश्यांकन के ज़रिए उनको एक कहानी प्रस्तुत की जा सकती है, उनको समझाया जा सकता है कि देर से उठने पर क्या नुकसान हो सकते हैं, उनके जीवन में क्या प्रभाव पड़ सकता है। उनको ये भी बताया जा सकता है कि बायोलॉजिकल बात जब गड़बड़ हो जाती है, जब हमारी जैविक घड़ी गड़बड़ हो जाती है, तो उसका बहुत ही ज़्यादा कुप्रभाव स्वास्थ्य पर भी पड़ता है और हमारे जीवन पर भी पड़ता है। तो तकनीक बहुत तरीके से, मैं तो कहता हूँ कि आशातीत ढंग से जो है उनके लिए मददगार हो सकती है। तकनीक से मैं समझ के मेरा कहना ये है कि परहेज नहीं करना चाहिए, बल्कि उसको इस्तेमाल करना चाहिए और उसका लॉजिकली या तार्किक ढंग से इस्तेमाल करना चाहिए।
जी।
तो अगर तार्किक ढंग से तकनीक को इस्तेमाल किया जाएगा तो बच्चों का सर्वांगीण विकास मैं समझता हूँ ज़्यादा बेहतर ढंग से किया जा सकता है।
जी जी। जी आ, मुझे आपसे ये पूछना है कि बच्चों के विकास में आज के समय में माता पिता की क्या भूमिका हो सकती है? शिक्षक वृंद पाठक सर, दिनेश पाठक जी मुझे बताएँगे कि शिक्षक वृंद होकर माता पिता बच्चे को के विकास में कैसे सहयोगी हो सकते हैं।
जी। देखिए, माता पिता जो दोनों ही सेवा में रहते हैं, वो इसमें बच्चे के लिए केवल कुछ समय ही दे पाते हैं, लेकिन इसका जो दूसरा दायित्व आता है वो आता है अध्यापक वर्ग पे। अध्यापक वर्ग को चाहिए कि वो केवल पाठ्यक्रम को ही न पढ़ाएँ, उस पाठ्यक्रम के अलावा भी बच्चों के चरित्र निर्माण की कुछ बातें बच्चों को कुछ समय में सिखाएँ।
जी, आपने कहा कि साहित्य की तरफ ले जाकर हम बच्चों का विकास कर सकते हैं और ये माना भी गया है कि साहित्य समाज का दर्पण है। तो मैं आप मैंने देखा कि आज आप जाइए बाजार में, किसी भी बड़े शहर में, छोटे शहर में चले जाइए, जितनी दुकानें डिजिटल इन शोरूम्स मिल जाएँगे, कहीं साहित्य की या पुस्तकों की की दुकानें तो नहीं है, और ना ही बच्चों को इसको पढ़ने के लिए कहाँ से प्रेरणा मिलती है। घर में भी आप मोबाइल थमा देंगे, साहित्य जो लिखा है और उसको बच्चों को जोड़ने के लिए, क्योंकि जो हमारा प्राचीन साहित्य है, जो हमारे वेद उपनिषद हैं, पुराण हैं, वो सब एक इस, इस तरह से जमा पूंजी है हमारे भारत देश की कि जो हमें अपने बच्चों को देनी है। तो इस साहित्य से बच्चों को किस तरह से उनके विकास में जोड़ा जाए, इसके बारे में अभी आप और कुछ जोड़ना चाहेंगे?
इसके लिए जो प्रयास किए जाने चाहिए, उन प्रयासों में एक तो ये बात महत्वपूर्ण हो जाती है कि हम अपने घर के अंदर ऐसा वातावरण उत्पन्न करें जो वातावरण बच्चों को उस दिशा में ले जाए। हो क्या सकता है कि हम जब बच्चों के साथ बैठें तो आपस में चर्चा करें। हो ये भी सकता है कि हम अपने घर के कमरे की दीवारों पर उस तरह की चित्रकथाएँ पेंटिंग के रूप में प्रयोग करें। और ये भी हो सकता है कि हम स्लाइड्स बनाकर कंप्यूटर के माध्यम से बच्चों को दिखाएँ। नियमित रूप से बच्चों के सामने हमें उन चीजों को लाना पड़ेगा जो आज तकनीकी से जुड़ी, क्योंकि ये बिल्कुल सत्य है, जैसा कि आपने कहा कि अभी बाजार में साहित्यिक पुस्तकों की दुकानें नहीं मिलती हैं।
हम मानते हैं कि बच्चों के विकास के लिए क्वालिटी ऑफ टाइम देना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उन बच्चों को समझना और उस समझकर उसके लेवल को समझना, उसके अंदर छिपी प्रतिभा को समझना, वो किसमें विशेषज्ञ या तज्ञ बन सकता है, उसको जानते हुए हम कौन सा आदर्श उसके सामने रखें, क्यों रखें उससे, जिससे कि हम उसकी आ, उसके विकास में सहायक हो सकें।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि बच्चे बड़ों का अनुकरण करते हैं, इमिटेशन करते हैं। वो जैसा बड़ों को करते हुए देखते हैं उसी की नकल करने की कोशिश करते हैं। ये जो पुस्तक के बारे में जो संकट है, ये आपने जो संकेत किया है, वो उसका मुख्य कारण ये है कि स्वयं अभिभावकों में या बड़ों में भी पढ़ने की आदत लगातार कम होती जा रही है। जब वो हमें खुद ही पुस्तकें पढ़ते हुए नहीं देखेंगे तो क्यों पढ़ेंगे?
जी।
तो सबसे पहले तो शुरुआत हमें अपने से करनी चाहिए। हमें स्वयं एक पुस्तक पढ़ने की आदत डालनी चाहिए। रात का समय या जब भी हमें अवकाश मिलता है, हमें कोई ना कोई पुस्तक बच्चों के सामने पढ़नी चाहिए। अगर हम पढ़ते हैं, उनका कंटेंट, उसकी विषय वस्तु बच्चों को सुनाते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि उनका भी पुस्तकों के प्रति।
जी, वो साहित्य का विषय तो हो गया। मैं ये कह रही थी हम उनके सामने आदर्श कैसे रखें, तकनीक से तो जुड़ेगा ही।
लेकिन मैं तकनीक को जोड़ना हूँ।
आपके इस विषय पॉइंट को हम सभी इसको आज के समय में हर माता-पिता, हर स्कूल, हर टीचर एक्सेप्ट करता है कि बिना तकनीक के बच्चे का विकास इस सदी में तो संभव नहीं है। लेकिन फिर भी कुछ आदर्श उनके सामने रखे जाएं। कुछ हमारे आदर्श पुरुष हैं, विवेकानंद हैं, भगत सिंह हैं, शंकराचार्य हैं, और भी बहुत से ऐसे हैं जिनके सामने हमने रखें, वो उसके भी उनको हम कैसे उनके प्रति बच्चों के अंदर एक ला सकें कि उनको इस तरह से बनना है। दिनेश पाठक सर, आप मुझे बताएंगे, आज के समय में माता-पिता चाहते हैं कि मेरा बच्चा इतना पढ़कर और ये कमाने लग जाए, समाज के लिए क्या करे और परिवार के लिए क्या करे, सिर्फ वो उसको एक कमाने का वो बनाते जा रहे हैं कि वो कमा के एक सुख सुविधाओं वाला जीवन जिए। इस विषय में आप क्या कहेंगे, क्योंकि एक समाज बनाने के लिए हमें हर तरफ के बिंदु सोचने होंगे बच्चों के विकास को लेकर।
जी, बिल्कुल आपने सही कहा। दरअसल ये जो माता-पिता की सोच आजकल हो रही है, ये घातक है। केवल हमको बच्चों के लिए कमाने वाली मशीन ही नहीं बनाना है, एटीएम नहीं बनाना है, बल्कि हमें बच्चों के लिए, उनके सर्वांगीण विकास के लिए प्रयास करना चाहिए। उसमें सर्वांगीण विकास में उनका शारीरिक विकास भी होता है, मानसिक विकास भी होता है, आध्यात्मिक विकास भी होता है और सामाजिक विकास भी होता है। सभी विकासों की ओर हमें ध्यान देना चाहिए, तभी हमारा बच्चा एक अच्छा नागरिक, सुसंस्कृत नागरिक हो सकता है, जो कि देश के लिए, राष्ट्र के लिए हितकारी सिद्ध होगा।
टेक्स्ट बुक बेस्ड स्टडीज को पढ़ाने पर पेरेंट्स फोकस रहता है, स्कूल का भी रहता है कि कितना परसेंटेज बच्चा लेकर आया, और उसके बाद उसके उसको सब जो बात दिखाए जाते हैं कि पढ़ लिख कर उसको इतना इतना कमाना है। लेकिन जीवन के आदर्श, समाज के जो मूल्य हैं, जो उन सब के ऊपर कोई ध्यान इतना नहीं दे रहा, क्योंकि वो विकास में उसका बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है उसका। तो उसके विषय में हम सभी इस पर अपने विचार रखें, अपना दृष्टिकोण रखें कि किसको आदर्श मानकर उन बच्चों को दिखाया जाए कि ये आपके जीवन के आदर्श हो सकते हैं।
जहाँ बात आती है बच्चों के सामाजिक विकास की, तो सामाजिक विकास के लिए हमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई रोल मॉडल लेना पड़ता है।
जी।
और ये रोल मॉडल जो हम लेते हैं वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई महापुरुष होता है, कोई महान संत होता है, या जिसने समाज के लिए बहुत कुछ किया होता है, वही व्यक्ति होता है।
जी।
हमें याद है, हमने ये पढ़ा था कि महात्मा गांधी जब बच्चे थे तो उन्होंने राजा हरिश्चंद्र की एक फ़िल्म देखी थी और उस फ़िल्म को देखने के बाद उन्होंने जीवन पर्यंत सत्यवादी रहने का संकल्प लिया था। आज भी ये पूरी तरह सत्य है, अगर हम बच्चों को फ़िल्मों के माध्यम से, फ़िल्मों के माध्यम से स्वामी विवेकानंद से परिचित कराएँ, भगत सिंह से, चंद्रशेखर आज़ाद से और नेताजी सुभाष चंद्र बोस जैसे व्यक्तित्वों से हम उन्हें परिचित कराएँ, तो मुझे लगता है बच्चे का मन इतना कोमल होता है कि वो बहुत जल्दी ही उस आचरण को स्वयं में उतारने का प्रयास करता है।
जी। जी।
जी, आपकी बात में मैं और ऐड ऑन करना चाहती हूँ कि अ, हमारा जो भारतीय दर्शन है, हमारा भारतीय दर्शन ये नहीं कहता कि हमको कमाने के लिए है, जैसे मैथिली शरण गुप्त की कविता है ना कि शिक्षे तुम्हारा नाश हो तुम नौकरी के हित बनी।
जी, बिल्कुल सही कहा।
कमाने के लिए हमारे ब्रह्मचर्य का काल है 25 वर्ष, जिसमें वो व्यक्ति समाज के योग्य हो जाए, कमाने के लिए भी, गृहस्थ जीवन के लिए भी, समाज के लिए उपयोगी बन जाए। ये हमारा उस जो हमारी भारतीय दर्शन का है। अंततः हमारे को इतना अपनी आत्मा को, अपने शरीर को, अपने मस्तिष्क को इतना परिष्कृत करना है कि परमात्मा में समा सके, उसके लिए सर्वांगीण विकास की बात है। तो राजीव सर, आपका मैं, आप अपना दृष्टिकोण रखें कि बच्चे को लिए खेल कूद के बारे में, उसके खान पान के बारे में, उसके विकास में कैसे सहायक सिद्ध होगा।
देखिए मैडम, मैं इतना कहना चाहूँगा कि बच्चों के मानसिक विकास के साथ साथ उनका शारीरिक विकास बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल सही कहा आपने।
जी, बिल्कुल।
और ये शारीरिक विकास जो है तभी हो सकता है जब वो कुछ फिजिकल एक्सरसाइज करें। हो क्या रहा है कि आजकल बच्चे मोबाइल में जुड़े हुए हैं तो उनकी फिजिकल एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं हो पाती है।
जी, बिल्कुल।
वो आउटडोर गेम बिल्कुल नहीं खेलते हैं, ना बैडमिंटन है, ना फुटबॉल है, ना क्रिकेट है, या ऐसे खेल जो सामूहिकता की
नहीं सर, आउटडोर गेम्स बैडमिंटन नहीं, वो पहले के समय में जो लंगड़ी टांग, खो खो,
हाँ।
जी, जी।
वही वही सबसे महत्वपूर्ण होते थे।
कबड्डी, वो जो इंडिजीनियस गेम्स हुआ करते थे, वो स्पोर्ट्स जो बच्चे अपने घर में खेलता था, उन सबसे वो छूट चुका है।
जी।
वो उसके विकास में बड़े सहायक सिद्ध होते थे।
तो तो उन खेलों से दोबारा जोड़ने की ज़रूरत है और सबसे ज़्यादा बड़ी बात यह है कि विद्यालयों में खेल का सामान उपलब्ध होता है, लेकिन बहुत बार वहाँ पे व्यायाम शिक्षक नहीं होते हैं या खेल क्रीड़ा शिक्षक नहीं होते हैं और उनको वो सामान भी जो खेल के उपकरण हैं वो नहीं दिए जाते हैं। मैंने तो ये भी अनुभव किया है कि बच्चों को वो खेल उपलब्ध ही नहीं होते हैं। तो बच्चों को अगर उनका ओवरऑल डेवलपमेंट करना है, सर्वांगीण विकास करना है, तो खेलों से जोड़ना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उनमें एक तो शेयर करने की भावना, उनमें सामूहिकता की भावना, एक दूसरे की मदद करने की भावना विकसित होती है।
जी, बहुत ज़रूरी।
जी जी, खेल खेल से तो बहुत सारे उनके जो
बहुत सारी बातें हम खेल से सिखा सकते हैं उनको।
जी।
क्वेश्चंस हैं वो एकदम जीवित
जी।
तो अब ज़रूरत इस बात की है कि बच्चे कोई रोबोट या मशीन या पैसा कमाने की मशीन बनकर ना रह जाए, इसको, इसके लिए उनको खेलों से जोड़ा जाए और इसमें बिना कोई देर करे इस बात पर ध्यान देना चाहिए।
हो जाते हैं। जी। हम्म।
अभिभावकों को भी ध्यान देना चाहिए कि बच्चे खेलने के लिए बाहर जाएं, अपने मित्रों के साथ घुले मिलें।
दिनेश पाठक जी, आप तो आज के समय में बताएं कि बच्चों के खान पान को लेकर भी माता पिता बहुत परेशान रहते हैं।
जी।
आजकल ये जो फास्ट फूड आ गए हैं, इससे भी उनके विकास में कहीं ना कहीं बाधा तो है। आप क्या आप विचार रखते हैं?
जी, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। दरअसल क्या है कि बच्चे जो फ़ास्ट फ़ूड की तरफ अपना रुझान कर रहे हैं, उसके लिए बच्चे दोषी नहीं हैं। उसके लिए मैं माँ-बाप को दोषी मानता हूँ, क्योंकि बच्चा जैसे ही होश सँभालता है, वो बच्चे को जो है पिज़्ज़ा, बर्गर और ये दुनिया भर की चीज़ें खिलाना शुरू कर देते हैं। और जब बच्चे को उन चीज़ों का स्वाद आना शुरू हो जाता है, तो फिर वो घर की ना दाल-रोटी खाता है, ना सब्ज़ी खाता है, किसी चीज़ में उसे आनंद नहीं आता है। तो इसके लिए बच्चे से अधिक माँ-बाप जो है जी, जी।
नहीं सर, मैं मैं इसमें थोड़ा सा आपको कहना चाहूँगी कि खाली माँ बाप को दोषी मत ठहरिए, जो हर समय को हर दस मिनट के बाद जब वो एड देखते हैं और वो उसके बाद से जो प्रभावित होते हैं तो वो भी उसका भी कहीं ना कहीं कुछ उस विज्ञापन का प्रभाव तो बच्चे के उस छोटे नन्हे सुकोमल भावुक मन पर पड़ता ही है।
जी। हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। विज्ञापन भी जी। हाँ। लेक जी।
कि मैं कह रही हूँ जो क्राइम बच्चा हर समय देख रहा है, अखबार आप खोलते हैं तो पूरा क्राइम से भरा होता है, नेगेटिव रिपोर्ट्स हैं, आप ब्रेकिंग न्यूज के नाम पर 40 बार 50 बार, हो सकता है शायद इससे भी ज्यादा बार वो नेगेटिव न्यूज आती है, क्या उस सुकोमल मन पर प्रभाव छोड़ती है? क्या वो उसके विकास में बाधक बनती है? जो इस तरह की नेगेटिविटी इस इस चकाचौंध की दुनिया से आ रही है, जो क्राइम दूरदर्शन पर, सिनेमा में या जो भी परोसा जा रहा है, उससे हम बच्चों को कैसे रोक पाए?
देखिए, <clears throat> जहाँ तक इस नेगेटिविटी की बात है, क्राइम की या जो दूसरी इस तरह की कंटेंट है जो दिखलाया जाता है, चाहे वो ऑडियो विजुअल मीडिया पर हो या सोशल मीडिया पर हो, उसको आप रोक तो नहीं सकते, लेकिन हम कुछ प्रयास अलग कर सकते हैं। जैसे बच्चों को एक सदमार्ग की तरफ, अच्छे रास्ते की तरफ या उनमें संस्कारों की शिक्षा देने के लिए हम कुछ प्रयास अपने स्तर पर कर सकते हैं।
जी।
आप जानती होंगी एक ह्यूमन साइकोलॉजी है कि पुरस्कार या प्रशंसा किसी व्यक्ति को, चाहे वो बच्चा हो या बड़ा, उसको सुधारने का, उसको अच्छे रास्ते की तरफ ले जाने का सबसे बढ़िया साधन है।
जी। उपाय है।
अगर हम बच्चों से ये कहें कि भाई आपने रात के समय डायरी में लिखी है आज दिन भर में क्या अच्छा काम किया,
जी।
और फिर सारे काम उन्होंने जो महीने में किए या दिन में किए या सप्ताह में किए, उनको आप देखें उनकी डायरी को पढ़ करके, तो उसमें मिल जाएंगे।
बिल्कुल।
बच्चा जो है उस समय लिखते समय ईमानदारी बरतेगा। तो अगर उसके अच्छे काम है तो उसके लिए उसकी तारीफ की जानी, उसकी प्रशंसा की जानी चाहिए और उसको पुरस्कार भी दिया जाना चाहिए।
जी। जी। पुरस्कार भी देना चाहिए।
ये केवल परिवार के स्तर पर ही नहीं, विद्यालय के स्तर पर भी होना चाहिए।
जी। जी, विद्यालय के स्तर पे भी होना चाहिए।
बिल्कुल सही है।
इससे क्या होगा कि उनमें मानवीयता की भावना विकसित होगी, उनमें कंपैशन, सहानुभूति की भावना विकसित होगी, उनमें दया की भावना विकसित होगी, उनमें शेयरिंग की भावना विकसित होगी, उनमें हाँ, तो इस तरह की जब उनको प्रशंसा और पुरस्कार ये दो चीजें मिलेंगी तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारे बच्चे, सभी बच्चों के बारे में तो नहीं कह सकता मैं, लेकिन अधिकांश बच्चे अच्छा काम करने के लिए, अच्छा बनने के लिए प्रेरित होंगे।
प्रेम भाव उत्पन्न होगा, सामाजिकता उत्पन्न होगी। प्रेरित होंगे, बिल्कुल।
तो इस टेक्निक को भी बहुत ही सरल है, इसमें कुछ करना नहीं है, इसको
जी, आप भी कुछ कहना चाह रहे थे?
सही बात यह है कि
आजमाया जाना चाहिए।
जी।
सही बात यह है कि जब एक बच्चे को पुरस्कार मिलता है तो और जो 20 बच्चे देखते हैं वो भी कहीं ना कहीं उससे प्रेरित होते हैं।
प्रेरित होते हैं।
पुरस्कार एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, चाहे वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन पुरस्कार कहीं ना कहीं बच्चों को प्रेरित करता है। और मुझे लगता है हर अच्छी आदत को सिखाने के लिए बच्चों को पुरस्कार देकर उन्हें प्रेरित किया जाना चाहिए,
जी।
आ, जी, मैं आपकी बात को कुछ एक्सटेंट तक एक्सेप्ट करती हूँ, मानती हूँ, लेकिन हर बार पुरस्कार भी हर कार्य
परिवार के द्वारा भी, विद्यालय के द्वारा भी।
ठीक नहीं है।
पुरस्कार के लिए ही किया जाए, ये भी बच्चों के अंदर हमें संस्कार डालने चाहिए कि
नहीं, पुरस्कार के लिए नहीं, उनके अंदर जी आत्मविश्वास पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए।
जी हाँ, बिल्कुल, हम एक सही कार्य कर रहे हैं और हम इसके लिए उत्तरदायी हैं और हमें सही ही करना है।
जी। जी।
हर कार्य पुरस्कार के दृष्टिकोण से ही नहीं किया जा सकता।
जी। जी। जी, देखिए मैडम,
जी।
तो मैं ये कहूँगी जी।
यहाँ जो है ना, मैं एक आपको देना चाहूँगा उदाहरण कि बच्चों के अंदर आत्मविश्वास पैदा करना एक बहुत बड़ी बात होती है और इसके लिए हमें बच्चों की बाल सभाएं की जानी चाहिए, आयोजन किए जाने चाहिए। इस काम के लिए कुछ संस्थाएं काम कर रही हैं, जैसे नेशनल बुक ट्रस्ट दिल्ली जो है बच्चों की कार्यशालाएं आयोजित करता है।
जी।
उसके बाद उत्तराखंड के एक बाल प्रहरी पत्रिका है, उसके संपादक हैं उदय किरौला जी, वो बच्चों के लिए इसी तरह के आयोजन करते हैं। लखनऊ की श्रीमती नीलम राकेश जी हैं, वरिष्ठ साहित्यकार, वो भी हर हफ्ते बच्चों से उनके द्वारा कविता कहानी लिखवाती हैं और उनकी समीक्षाएं भी कराती हैं। इसी प्रकार भोपाल के बाल कल्याण एवं बाल शोध केंद्र के जो निदेशक हैं श्री महेश सक्सेना जी, वो भी यही कार्य करते हैं, बच्चों से कविताएं लिखवाते हैं, कहानियां लिखवाते हैं और उनके अंदर आत्मविश्वास पैदा करने का पूरा प्रयास करते हैं।
जी।
और इस तरह की और भी संस्थाएं हमारी हैं। भारतवर्ष में केवल चिल्ड्रन यूनिवर्सिटी एक ही है अभी तक, वो गुजरात में है। मैं कहना चाहता हूं कि इस तरह की यूनिवर्सिटियां सभी राज्यों में और सभी राजधानियों में होनी चाहिए, जिससे कि बच्चों को अधिक से अधिक सीखने का, उन्हें मार्गदर्शन और आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए सुलभ अवसर प्राप्त हो।
बच्चों का बचपन, उनका विकास और उसमें पाई जाने वाली चुनौतियाँ, ये सब कुछ हमने आज चर्चा में रखा और हम इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि बचपन ही वो है बच्चों का जहाँ पर संस्कार की नींव रखी जाती है और इस नींव के द्वारा उनकी जो प्रतिभा है उसको योग्यता में परिवर्तित किया जाता है और जब वो योग्य बन जाते हैं और वो संस्कारक्षम बन जाते हैं तो एक उच्च समाज का निर्माण करते हैं और ऐसे नागरिक हमारे देश के लिए बहुत कुछ अपने जीवन में कर पाएंगे।
जी बिल्कुल।
इस आशा के साथ आप सभी को धन्यवाद और नमस्कार।
नमस्कार।